नमस्कार, मेरा नाम है प्रातीश बंसल और मैं दिल्ली कोन एंड लेमिनेशन का ओनर हूँ। आज मैं आपके सामने एक वो मॉडल लेकर आया हूँ जिसके अंदर paper plate industry 100% paper plate की पूरी इंडस्ट्री कवर हो जाती है। मतलब हम एक मशीन लगा करके कोई सी भी ऐसा दोना, थाली, प्लेट नहीं है जो कि हम इस मशीन से ना बना सकें। मेरे 25 साल के एक्सपीरियंस के अंदर ये वो मॉडल है जो आज तक के Paper Plate इंडस्ट्री के जितने भी मशीन्स आज तक बनी हैं उनसे बेस्ट मॉडल है, क्योंकि कोई भी आदमी जो इस बिज़नेस में जाता है वो एक मशीन लगा करके सभी प्रोडक्ट जब तक ना बनाए वो अपने व्यापार में कामयाब नहीं हो सकता। तो हमारी इस इंडस्ट्री का ये एकमात्र बेस्ट मॉडल है आज तक का। 2020 तक के रिकॉर्ड में इससे बेटर मॉडल मशीन का कोई नहीं आया। अब मैं आपको एक एक करके इस मशीन से जो जो प्रोडक्ट्स बनते हैं वो 4 या 5 वीडियोस के थ्रू दिखाऊंगा। आपको हर थोड़ी देर में एक अलग वीडियो आएगा जिसके अंदर आप अलग प्रोडक्ट बनते हुए देखेंगे। मैं आपको उस प्रोडक्ट के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और साथ ही इस बिज़नेस में क्या हमें इन्वेस्टमेंट करना है, उसके बाद हमें रॉ मटेरियल कहाँ से लेना है, हमारे को क्या प्रॉफिट होगा, हमें मार्केटिंग कैसे करना है, ये 100% पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। अभी मैं एक एक करके पॉइंट वाइज स्टार्ट कर रहा हूँ। पहले मैं आपको मशीन का डिटेल बता रहा हूँ। अभी ये जो मशीन में आप देख पा रहे हैं ये हमारी थाली बन रही है, 12 इंच की थाली बन रही है। हम इस मशीन के अंदर दो रोल एक साथ लगाते हैं और एक एक करके एक बारी में दो थालियां एक स्ट्रोक में दो थाली बनके बाहर गिर रही है। ये इस टाइम केला पत्ता डिज़ाइन के अंदर है थाली और इसी तरीके के डिफरेंट डिफरेंट रॉ मटेरियल्स हैं जिसके को हम यूज़ करके और डिफरेंट टाइप ऑफ डिज़ाइंस और प्लेट्स बना सकते हैं। इस टाइम ये जो प्रोडक्शन हो रहा है ये एक घंटे के अंदर 2400 पीस का प्रोडक्शन है, 2400 पीसेस पर आवर। मतलब एक दिन में 10 घंटे में अगर कोई आदमी काम करता है तो वो 24,000 थाली बनाता है। बहुत ही अच्छी क्वांटिटी है, प्रोडक्शन नंबर 1 है। आज तक के रिकॉर्ड में इतनी अच्छी प्रोडक्शन किसी और मशीन्स ने नहीं दी है। अब ये हो गया प्रोडक्शन का मैटर। अभी आप थाली बनते हुए देख रहे हैं, फुल ऑटोमेटिक मशीन है। बेसिकली अगर मैं टेक्निकल लैंग्वेज में बात करूं तो इसे हाइड्रोलिक फुल ऑटोमेटिक मशीन बोलते हैं। और हमने बस रोल लगा दिए और प्लेट बन के अपने आप बाहर आ रहा है। कोई लेबर का रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई मेंटेनेंस नहीं है, बहुत ही सिंपल सी मशीन है। अभी मैं इस बिज़नेस को टोटली अलग अलग कुछ पार्ट्स में डिवाइड करके आपको इस बिज़नेस की सारी नॉलेज देना चाहूँगा। सबसे पहले हम बात करते हैं स्पेस की। ये हमारे किसी भी घर के एक कमरे के अंदर 10 बाय 10 के एक कमरे के अंदर हम इस बिज़नेस को कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी हमारे घर की जो बिजली है वो टू एच पी की इसके अंदर मोटर होती है, टू एच पी की ब्रांडेड मोटर है, तो हमारी घर की जो सिंगल फेस की डोमेस्टिक लाइट है उससे हम इस मशीन को चला सकते हैं। उसके बाद प्रोडक्शन मैंने आपको बताया, इस मशीन का जो प्रोडक्शन है वो 14,000 पीस से लेकर के और 50,000 पीस तक जाता है एक दिन में। मतलब 10 घंटे की हम बात कर रहे हैं, 14,000 पीसेस से लेकर और 50,000 पीसेस दस घंटे में इसका प्रोडक्शन होता है। मतलब आइटम के अकॉर्डिंगली हम प्रोडक्शन कम या ज़्यादा निकालते हैं। जैसा भी हम आइटम बना रहे हैं उस हिसाब से अगर छोटा आइटम है तो प्रोडक्शन ज़्यादा आ रहा है, बड़ा आइटम है तो कम आ रहा है, अकॉर्डिंग टू the item. इसके बाद में पॉइंट आ जाता है हमें मशीन कैसे लेना है। हमारी जो मशीन बनाने की फैक्ट्री है वो दिल्ली में है और ऑल ओवर इंडिया हमारे डीलर्स हैं। तो आप जिस भी गांव में हैं, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में हैं, हमें आप कॉल कर सकते हैं, हमारे को व्हाट्सअप में मैसेज कर सकते हैं। हम आपको आपके नियरेस्ट जो भी डीलर होंगे उनके डिटेल्स देंगे और आप उधर जा कर के डायरेक्टली इस मशीन को परचेज़ कर सकते हैं। कंपनी की ओरिजिनल मशीन के लिए आप लोगो ज़रूर देखें। हमारी कंपनी का लोगो हर मशीन पे लगा होता है और बाज़ार में ऐसी बहुत कंपनीज़ हैं जो ऑल इन वन मशीन की डुप्लीकेट मशीन्स बेचती हैं। तो हमारी कंपनी की ओरिजिनल मशीन बिगर लोगों की ना ख़रीदें। अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके अंदर हम बाउल बना रहे हैं। बाउल बोलें तो कटोरा बोल सकते हैं, दोना बोल सकते हैं, बाटी बोल सकते हैं। तो एक बारी में दो डाई लगती हैं इसके अंदर। छोटा चार इंच से लेकर और सेवन इंच तक, फोर इंचेस टू सेवन इंचेस तक हम दो डाई एक साथ लगा करके और डबल प्रोडक्शन इसमें निकालते हैं। जिस टाइम हम इस मशीन में बाउल बनाएंगे तो हमारा प्रोडक्शन अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह हज़ार पीस दस घंटे का आता है। मतलब पंद्रह सौ पीस एक घंटे के अंदर इस मशीन का प्रोडक्शन आता है जब हम इसमें बाउल बनाते हैं। अभी मैं एक आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो डिस्कस करता हूँ, जिसके अंदर मैं बात करना चाहूँगा रॉ मटेरियल के बारे में। हमारे जितने भी डीलर्स हैं वो most of them they are raw material manufacturers. अगर आप चाहें तो हमारे डीलर से रॉ मटेरियल ले सकते हैं, या फिर जो भी हमारे आप बताएंगे कि आप कौन से सिटी में या स्टेट में हैं, हम आपको रॉ मटेरियल मैन्युफैक्चरर्स के नंबर देंगे। आप direct raw material raw material manufacturer से लेकर के और अपना काम करेंगे। हम नहीं चाहेंगे कि आप कहीं भी किसी ट्रेडर से रॉ मटेरियल लें और उसको वो आपको महंगा पड़े। तो रॉ मटेरियल की जो वैरायटी है, सिल्वर, केला पत्ता, साल पत्ता, माइका पेपर, जितनी भी वैरायटी के रॉ मटेरियल हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के, वो आपको हम कोशिश करेंगे कि आपके नियरेस्ट रॉ मटेरियल मैन्युफैक्चरर से दिलवाएं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है रॉ मटेरियल के बाद में हम इस बिजनेस में क्या कमाएंगे, प्रॉफिट। अभी प्रॉफिट का मैटर ऐसा है कि जो हम मटेरियल परचेज करते हैं वो अप्रॉक्सीमेटली थर्टी एट रुपीज़ के जी से लेकर और पचास रुपये किलो तक होता है, अड़तीस रुपये से पचास रुपये किलो। तो हम मटेरियल खरीदते हैं किलो की लैंग्वेज में और जो ये माल बिकता है वो बिकता है पीसेस की लैंग्वेज में, पर पीस की लैंग्वेज में। तो ऑन एन एवरेज ये पूरा कैलकुलेशन जब आप हमें कॉल करेंगे तो हम आपको सिखा सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक शॉर्ट के अंदर बता रहा हूं कि जो हमारा एवरेज है वो है कि भाई हम अपने बिजनेस के अंदर एक बीस परसेंट से लेकर और पचास परसेंट तक का मार्जिन निकालते हैं। जो भी हमारे सेल्स हैं उससे बीस परसेंट से पचास परसेंट तक का मार्जिन निकालते हैं। अभी जो वीडियो में आप देख रहे हैं ये पार्टीशन प्लेट बन रही है, मतलब चार खाने की प्लेट है जिसमें सब्जी, रोटी, दाल अलग अलग रखता है आदमी। ये भी काफ़ी रनिंग आइटम है हमारे मार्केट की और फुल ऑटोमेटिकली आदमी पार्टीशन प्लेट बन बन के बाहर गिर रही है और बस आदमी पैकिंग करके और पैकेट बना के इसको रेडी कर देगा।
नेक्स्ट टॉपिक मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। रॉ मटेरियल हम डिस्कस कर चुके हैं, अभी प्रॉफिट हम डिस्कस कर चुके हैं, उसके बाद मार्केटिंग। मार्केटिंग के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि एक वो प्रोडक्ट है जो कि हर गांव हर शहर में बिकता है। तो आपको इसके लिए कोई ऐसा नहीं देखना है कि मेरे को दिल्ली में जाकर माल बेचना है या मैं किसी दूसरी जगह पे दूसरे शहर में जाके बेचूं। हर जगह पर इसकी डिमांड है। कोई भी हलवाई की दुकान, कैटरर, कोई भी कोई भी शॉप, मतलब जितनी भी फास्ट फूड चेन्स हैं, सब जगहों पर ये डिस्पोजेबल्स बिकता है। तो मार्केटिंग के लिए आपको अपने नियरेस्ट पाँच सात दस दुकानदार सेट करने हैं। शुरुआत में ज़रूर मेहनत होगी, लेकिन उसके बाद में आप ईजिली अपना मटेरियल फ़ोन पर ही बुक करके और आराम से भेज सकते हैं। अभी जो आपको वीडियो दिखाई दे रहा है इसके अंदर डायमंड प्लेट बन रहा है। डायमंड डिज़ाइन प्लेट है, बहुत ही खूबसूरत नया डिज़ाइन का प्लेट है और थाली की शेप में है ये, और एक एक बारी में दो दो प्लेट बन बन के अपने आप बाहर आ रही हैं। अभी मैंने आपके साथ में मार्केटिंग भी डिस्कस कर लिया है। अभी छोटे मोटे पॉइंट्स बच रहे हैं, जैसे कि लोग बाग बोलते हैं हमें टेक्निकल सपोर्ट कैसे मिलेगा। तो जो भी मशीन आप हमसे ले रहे हैं उसके लिए हमारे यहाँ से आदमी जा करके और मशीन को चालू करके और सिखा कर आता है और पूरी तरह आपको ट्रेंड करके आता है, जिससे कि आप अपनी मशीन अपने आप चला सकें। टेक्निकल सपोर्ट के बाद पॉइंट आते हैं वारंटी। वारंटी जो है वो हम अपनी मशीन के ऊपर मोटर और ब्लोअर का देते हैं वन ईयर का। मोटर और ब्लोअर की वारंटी होती है वन ईयर की। इसके बाद में कुछ लोग पूछते हैं कि भाई इसके लिए कोई गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन की ज़रूरत तो नहीं पड़ती या फिर कोई लाइसेंस की ज़रूरत तो नहीं पड़ती। तो मैं बताना चाहूँगा इसमें कोई लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है, ये नॉन पोल्यूटिंग यूनिट है, कोई पॉल्यूशन नहीं हो रहा, तो आप आराम से इसको चला सकते हैं। अभी देखिए जैसे एक घर की लेडी आराम से अपने कमरे के अंदर बैठ करके और बुफे प्लेट बना रही है, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन की, केला पत्ता डिज़ाइन की, बहुत हैवी जीएसएम की प्लेट है, जिसमें आदमी खड़े होकर के खाना खा सकता है। खड़े होकर के हाथ में लेकर के, जैसे हम आज तक थर्मोकोल की या स्टील की प्लेट में खाते हैं, ये उतनी स्ट्रेंथ है इस प्लेट में कि आदमी आराम से खड़े होकर खा सकता है। और बहुत ईजिली इस मशीन पर हम इस प्लेट को बहुत खूबसूरत प्लेट बना रहे हैं। ये केला पत्ता डिज़ाइन में है। अभी आप आगे आगे देखेंगे कि इसके अंदर हम साल पत्ते डिज़ाइन के अंदर भी इस प्लेट को बनाएंगे। तो मैंने ओवरऑल आपके साथ इस बिजनेस से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस होते हैं वो सारे क्लियर कर लिए हैं। अभी एक पॉइंट आ जाता है सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट। तो ये जो मशीन है, इस मशीन की जो कॉस्ट है वो तो हम इस चैनल के माध्यम से नहीं बता सकते हैं। आप हमारे को कॉल करें, इसकी कॉस्ट पता करें, हम आपको पूरा एक पैकेज देंगे जिसके अंदर मशीन की कॉस्ट, उसका ट्रांसपोर्टेशन, उसका जो टेक्नीशियन है जो आपके यहाँ जा कर के मशीन को चालू करके आएगा, उसका पूरा एक पैकेज आपको देंगे जिससे कि आपके लिए बहुत कंफर्टेबल रहे, आपको सस्ता पड़े और अलग अलग चीज़ों में खर्चा ना करना पड़े। तो आप एक पैकेज के अंदर मशीन और बाकी खर्चे ले लेंगे, प्लस जो भी आप डाइस परचेस करेंगे उस डाई की आप मुझे कॉस्ट देंगे। जो भी आप डाई लेंगे, जैसे छोटी डाई है तो उसके कम पैसे हैं, बड़ी डाई है तो उसके ज़्यादा पैसे हैं। जो भी आइटम आपके एरिया में चलती होगी हम आपको सजेशन देंगे कि भाई कौन सा प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए। हर सिटी का, हर स्टेट का एक डिफरेंट डिमांड होता है। कहीं पर चावल खाते हैं, कहीं पर रोटी खाते हैं, तो प्लेट के साइजेस और डिज़ाइंस भी उसी तरह से हमारे पूरे इंडिया में डिफरेंट डिफरेंट हैं।
अभी देखिए, जैसे कि आप देख रहे हैं साल पत्ते की प्लेट बन रही है। साल पत्ता डिज़ाइन है ब्राउन कलर का और बहुत ही खूबसूरत प्लेट इस मशीन से बन बन के बाहर आ रही हैं। ये मतलब ये एक ही मशीन है जिसके अभी तक मैंने सारे वीडियोस दिखाए और एक ही मशीन के अंदर आप ये सभी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के काम कर पाए हैं अभी तक। अभी ये देखें, ये रिंकल प्लेट चल रहा है। रिंकल प्लेट के अंदर हम एक बारी में दस पेपर्स रख रहे हैं, ten papers in one stroke, और एक स्ट्रोक के अंदर बीस प्लेट आ रही हैं। दस प्लेट एक डाई से आई और दस प्लेटें एक डाई से आई, तो हमने बीस प्लेटें एक ही मशीन से एक ही स्ट्रोक में निकाला हमने। इसके बाद में आपके साथ में मेरे ख्याल से मोर और लेस में काफ़ी सारे पॉइंट्स डिस्कस कर चुका हूँ। मशीन के अंदर हम अभी तक देख चुके हैं कि हम पाँच छः वैरायटी की डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स कैसे हमने बनाई। हमने रिंकल प्लेट बनाई, हमने बुफे प्लेट बनाई, हमने पार्टीशन बनाया, हमने डायमंड प्लेट बनाया, छोटा दोना बनाया, बड़ी थाली बनाई। हर तरीके की आइटम हमने इस एक ही मशीन से, जैसा कि हमने इस मशीन का नाम रखा है all in one machine. All in one machine मतलब कोई भी ऐसी Paper Plate नहीं है जो कि हम इस मशीन पे ना बना सकें। तो ओवरऑल ये सारी चीज़ें हम बता चुके हैं। मशीन की इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंगली मैं आपको बता चुका हूँ कि हम एक पैकेज देंगे जिसमें सारे खर्चे इंक्लूड होंगे, प्लस जो भी आप डाइज लेंगे उनको ऐड करके ये एक टोटल अमाउंट का पैकेज बनेगा। एक बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन होता है कि मैं Paper Plate का ही बिज़नेस क्यों करूं। कोई भी इंसान हमारे पास आता है और हमसे पूछता है कि भाई भाई साहब ये Paper Plate का ही बिज़नेस मैं क्यों करूं, तो मैं आपको एक इस इंडस्ट्री के बारे में अवेयर कराना चाहूँगा कि आज की तारीख के अंदर हर जगह पर, खाने पीने की हर जगह पर डिस्पोजेबल्स की मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो रही है। जो हलवाई पहले स्टील की प्लेट यूज़ करा करते थे वो अब डिस्पोजेबल्स यूज़ करते हैं। Because of corona और because of good hygiene level हर इंसान डिस्पोजेबल्स में खाना चाहता है। एक तो ये रीज़न है कि हम चाहेंगे कि डिस्पोजेबल्स की इंडस्ट्री हमारे किसी भी नए बिजनेसमैन के लिए बहुत अच्छी है। उसके बाद में एक और इसका पॉइंट है, वो ये है कि डिस्पोजेबल्स की इंडस्ट्री के अंदर Paper Plate ही एक बेस्ट ऑप्शन रह गया है जो कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। जो कि अभी तक प्लास्टिक की प्लेटें और थर्माकोल की प्लेट्स थीं जो मार्केट के अंदर बहुत बिका करती थीं, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट बैन लगा चुका है और आने वाले समय के अंदर वो बिल्कुल बंद हो जाएंगी। पहले से काफ़ी बंद हो चुके हैं और आने वाले टाइम में पेपर की, ये अपनी थर्माकोल की प्लेट्स और प्लास्टिक की प्लेट्स हंड्रेड परसेंट बैन हो जाएंगी, क्योंकि इसका ये इको फ्रेंडली नहीं है। तो इस वजह से Paper Plate की इंडस्ट्री के ऊपर ही सारी डिस्पोजेबल का लोड है। कोई भी आदमी जो डिस्पोजेबल्स यूज़ करना चाहता है उसके लिए Paper Plate ही एक सबसे ज़्यादा बड़ा साधन है बिकने के लिए, और साथ में ये रेट्स के अकॉर्डिंगली भी प्लास्टिक और थर्माकोल से सस्ता पड़ता है। तो इसलिए हम कहेंगे कि हमारी ये इंडस्ट्री बहुत अच्छी है किसी भी नए बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। अभी आप देख पा रहे हैं कि इसके अंदर बुफे प्लेट बन रही है। बहुत ही मोटी गत्ते की प्लेट होती हैं जो कि अप्रॉक्सीमेटली 300 से 400 जीएसएम की होती हैं, और ये प्लेटें, इन प्लेट्स को आदमी खड़े होकर हाथ से हाथ में लेकर के खाना खा सकता है। जो अभी तक थर्माकोल की प्लेट्स चला करती थीं उनकी जगह पर ये आज के ज़माने का लेटेस्ट सब्सटीट्यूट है जो कि इको फ्रेंडली है और सेहत को बिल्कुल नुकसान नहीं देता।
अल्टीमेटली हम आपको जितना ज्ञान दे सकते थे उतना दे चुके हैं और आगे अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं अपने जो भी 25 साल के इस बिज़नेस के एक्सपीरियंस से सीखा हूँ वो मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। अगर इसके बाद भी कोई पॉइंट है तो आप कॉल करिए और मुझसे सीखिए। मैं वापस आपको बताना चाहूँगा, मेरा नाम प्रातीश बंसल है और दिल्ली कोर एंड लेमिनेशन हमारा कंपनी का नाम है। इसके बाद में अगर आपको ये पसंद आया मेरा सारा जो भी नॉलेज मैंने आपको दी है और आप चाहते हैं कि आगे भी आप हमारी लेटेस्ट मशीन्स की और लेटेस्ट बिजनेसेस की नॉलेज लेते रहें तो आप इस आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं सो that latest video जो भी आए वो आप तक डायरेक्टली पहुंच सके। Thanks a lot, नमस्कार।